बड़े बड़े ड्रोन्स बहुत देखे आपने, अब आपको हम दिखाते हैं एक छोटा सा प्यारा सा Drone देखने में हाथ में आ जाता है, लेकिन इसकी जब खूबी जानेंगे तो आश्चर्यचकित हो जाएंगे। पारस के द्वारा ये बनाया जा रहा है, पारस एरोस्पेस के द्वारा, और हम मौजूद हैं। आ, कुछ सैनिक अगर उसके हाथ में ये Drone दिया जाता है तो कुछ इस तरीके से वो गियर होगा जो वो होल्ड करेगा, यानी कि कंप्लीटली आपको कुछ नहीं करना है, आपको बॉडी पर उसे कैरी करना है। और इसी के जरिए जो मॉनिटर इन्होंने पहना हुआ है, इसके जरिए जो है वो सर्विलांस कर सकते हैं, उसको पूरी मैपिंग कर सकते हैं इसके जरिए, और ये हाथ से बिल्कुल हैंडी है। तो इसकी खूबी क्या है, इसका नाम क्या है, प्लीज़ बताइए।
ये हमारी नैनो टैक्टिकल Drone है। मेरा नाम पंकज है, मैं कंपनी का सीईओ हूँ and I am an ex DRDO scientist. तो हम ये Drone इसलिए बनाए हैं ताकि सोल्जर को इसको कैरी करते वक्त आ, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या रहता है कि how many, कितने ज़्यादा Drone अपने साथ ले पाएँ, क्योंकि एक Drone की आ, जो सबसे मैक्सिमम फ्लाइट टाइम होता है तीस मिनट।
जी। ठीक है।
तो आप बड़े ड्रोन्स जो होते हैं जब उसको कैरी करने में एक ही Drone आप लेके ले जा पाएंगे।
जी।
तो इस तरीके से छोटी Drone करने से आप कम से कम चार लेके ले जा सकते हैं। और ये एक Drone अपने, इसको बोलते हैं हम कैनिस्टर। कैनिस्टर में से एक छोटा सा एक्सप्लोजिव रहेगा, उसका ये एक बटन मैकेनिज्म होता है, इसको प्रेस करते ही Drone इस तरीके से बाहर इजेक्शन होता है।
जी।
और इसके बाद ये फ़्लाइट अपना कर लेता है। सोल्जर अपना इस टैबलेट के ज़रिए इसका पूरा मिशन प्लानिंग को कंट्रोल कर सकता है। और उसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है, बाकी सारे ड्रोन्स को उड़ाते वक्त सोल्जर को स्टिक्स की ज़रूरत पड़ती है, इसको बोलते हैं आरसी पायलट स्टिक्स। इसको स्टिक के बिना सिर्फ टैबलेट के ज़रिए आप सिंपली टच एंड प्लेस करेंगे तो ये Drone वहाँ जाएगा और टारगेट एक्विजिशन करके उसको लॉइटर करता रहेगा। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि इसकी वेट जो है ढाई सौ ग्राम है और इसको हम छोटी सी ट्यूब में डाल सकते हैं। और एक सोल्जर अपने साथ इस तरीके से अपने जो पैक्स होते हैं, इसको बोलते हैं जो Drone कैरी पैक्स, इसमें इस तरीके का चार पैक्स अपने साथ इंस्टॉल करके इस तरीके से इसको निकाल के इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जब सोल्जर कॉम्बैट सिनेरियो में रहता है, सबसे बड़ा चैलेंज रहता है टाइम। तो बाकी ड्रोन्स का इंस्टॉलेशन मतलब बॉक्स से निकाल के पूरा इंस्टॉल करके टेक ऑफ करने का टाइम करीबन चार से पाँच मिनट होता है। जब आप कॉम्बैट सिनेरियो में पहुंचते हैं वहाँ पर आपको हर एक सेकंड मैटर करता है, तो इसलिए इसको हम बोलते हैं वन सेकेंड Drone. तो वन सेकेंड में आपने जैसे बटन दबा दिया, within one second it is launched in the air. ये एयरक्राफ्ट में आ, ये हवा में आपको पूरा एरियल फीड देता रहेगा, पूरा पाँच किलोमीटर की सर्वे करेगा और आपको पूरा टैक्टिकल एरियल सुपीरियॉरिटी दे वापस भी आता है।
क्या ये वापस भी आता है?
इसमें एक सिंपल बटन होता है रिटर्न टू लॉन्च।
ओके।
ये स्क्रीन में जैसे सोल्जर दबा देगा, मेरा मिशन ख़त्म हो गया या बैटरी थर्टी मिनट्स ख़त्म होने वाली है, अपने आप थर्टी मिनट्स जैसे ख़त्म होता है खुद वापस लौट के आ जाता है। या फिर आप खुद मैन्युअली भी इसमें जब आपका मिशन ख़त्म होता है रिटर्न टू लॉन्च करेंगे तो अपने आप आके आपके बगल में लैंड कर जाएगा।
ओके।
फिर फिर उसको आप रीपैक करके फिर नए मिशन के लिए रेडी कर सकते हैं। नहीं तो अगर आपका मिशन ख़त्म नहीं हुआ तो दूसरा Drone निकालेंगे और दूसरा Drone मिशन करेंगे।
एक बार में इस मॉनिटर से हम कितने Drone मैनेज करते हैं? एक बार में एक होगा या तीन चार Drone भी मैनेज कर सकते हैं?
आप तीन चार Drone भी कर सकते हैं, लेकिन उसका फ़ायदा इतना ज़्यादा नहीं होता है इन रियलिटी, क्योंकि आप एक सोल्जर एक ही टाइम पे एक ही कैमरा फीड का इंटेलिजेंस ले पाता है। कोऑपर ये वैसी वाली बात है जैसे अगर आपने घर में चार टीवी चला के चार चैनल देखना चाहते हैं, आप देख सकते हो बिल्कुल, लेकिन क्या उसके लिए आपके लिए आप एक में मूवी चला लो, एक में न्यूज़ चला लो, एक में गाना चलाओ और एक में भक्ति चलाओ, क्या है कोई फ़ायदा करेगा आपको? सेम चीज़ है Drone में, करने के लिए सौ Drone चला सकते हैं, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला सोल्जर को। सोल्जर को अपना मिशन एरिया डिफाइन करता है, ये पूरा उस एरिया का जो मकसद है उसका वीडियो फीड लेकर दे देगा आपको।
तो क्या ये रिचार्जेबल है या इसको कैसे आ, आ, आ,
इसके अंदर सिंपल है, या किसी भी मोबाइल की तरह एक छोटा सा रिचार्ज पॉइंट्स है, इसको चार्जिंग डॉक में डालेंगे और या करीबन 45 पैंतालीस मिनट में चार्ज हो जाएगा।
और ये कितने देर में चार्ज हो जाता है? ओके। और आ, आ, ये इसको आप लोगों ने आ, क्या भारतीय सेना के लिए पिच किया है या?
हाँ, इसका ट्रायल्स अभी अभी डेवलपमेंट होके मैच्योर ट्रायल्स हो रहे हैं। हम इसका ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग पार्टनर है एंड ये ऑलरेडी मतलब बहुत सारे ट्रायल्स से जा चुका है एंड बहुत ही यूनिक तरीके से इसको, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है कि बड़ा Drone बनाना थोड़ा आसान होता है, जितना सिस्टम छोटा होती जाती है उसमें चैलेंजेस नए आते रहते हैं, क्योंकि आपका उतना एंड्योरेंस मेंटेन करना और उतना डिस्टेंस आना सबसे इम्पोर्टेंट। अब पाँच किलोमीटर तक उड़ाना मतलब ढाई सौ ग्राम वाले Drone में बहुत मुश्किल वाली बात है, तो इसलिए हम इसको one second tactical nano drone बोलते हैं।
जी।
एंड इसका दूसरा एप्लीकेशन भी फ्यूचर में आ रहा है कि इसमें हम लोग एक्सप्लोजिव भी डालते हैं।
ओके। ओके।
आप किसी भी टारगेट को पूरे पाँच किलोमीटर में द नेक्स्ट क्या बोलते हैं नेक्स्ट जनरेशन वेपन टेक्नोलॉजी में इसमें एक्सप्लोजिव आता है। हमारे soldiers बिना डायरेक्ट लाइन ऑफ फायर में एंगेज होके ये टारगेट को इसी Drone के माध्यम से मार सकते हैं।
ओके, तो टारगेटेड, अगर टारगेटेड स्ट्राइक आप करना चाहें तो जो तैयारी चल रही है वो ये है कि इसी के अंदर छोटे एक्सप्लोसिव फिट करके जिस भी टारगेट को अगर हम हिट करना चाहते हैं वहां Drone जाता है और अपने टारगेट को सटीकता के साथ हिट कर देता है और एक तरीके से आप इंगेज भी नहीं होते हैं, आप सेफ होते हैं और आपका दुश्मन जो है वो एक तरीके से खत्म कर दिया जाता है। अच्छा, इसका बॉडी वेट क्या है अगर इस जैकेट के बारे में बताइए तो?
जैकेट हमारा प्रोडक्ट नहीं है, जैकेट टिपिकल मिलिट्री जैकेट होता है। ये बस दिखाने के लिए हर मिलिट्री सोल आर्मी में हर सोल्जर के पास बुलेट प्रूफ जैकेट रहता है।
जी।
इसमें हमारा प्रोडक्ट सिर्फ ये ग्राउंड कंट्रोल सिस्टम है, ये दिखाने के लिए ये हमारी प्रोडक्ट नहीं है, ये सिर्फ रिप्रेजेंटेशन ओनली।
ओके। चलता फिरता फीड स्टेशन एक तरीके से हम इसको समझ सकते हैं एक तरीके से।
हाँ जी, तो सबसे इम्पोर्टेंट ये भी है कि बाकी जो ड्रोन्स होते हैं उसमें दो आदमी चाहिए होते हैं, एक आदमी टेक ऑफ करके उसको कंट्रोल करता है और दूसरा आदमी उसका वीडियो फीड देखता है। तो इसमें वही सोल्जर टेक ऑफ भी करेगा और वही सोल्जर कंट्रोल भी करता है। ये इसकी खासियत है। और सबसे इम्पोर्टेंट इसकी वजह यह है कि ये बहुत ही लाइट वेट है और रगेड है। रगेड है माने मतलब विच इज़ एनवायरमेंटल शील्डिंग भी होता है इसमें। आप इसको एक टिपिकल सोल्जर में बहुत बार गिरता है, रफ रफ यूज़ होता है और वाटर से लेके स्नो टेम्परेचर
रफ फील्ड से, बिल्कुल। तो ये वाटर रेजिस्टेंस भी है।
as long as it is packed ये वाटर रेजिस्टेंट होता है। और जब ड्रोन टेक ऑफ होता है एक माइल्ड रेन टॉलरेट करके रिटर्न टू लॉन्च करता है।
ओके ओके तो एक तरीके से देखा जाए तो ड्रोन्स की दुनिया में छोटे छोटे ड्रोन्स तो बन रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से ये ड्रोन है, इसकी खूबी है कि आप बैटल फील्ड में भी इस तरह के ड्रोन्स का इस्तेमाल करके रियल टाइम सिचुएशन आप एक्सेस कर सकते हैं पाँच किलोमीटर के इलाके तक, और फिर आप अपने दुश्मन पर सटीक निशाना भी साध सकते हैं।